जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel glance academy पे। दोस्तों हम आपके लिए फिर उपस्थित हुए हैं सीटेट के पेपर फर्स्ट को लेकर, और जिसमें हम लैंग्वेज वन के अंतर्गत हम क्या सॉल्व करेंगे, इंग्लिश के आंसर की सॉल्व करेंगे। और इसका एक्सप्लेनेशन अभी हम नहीं, केवल आंसर की जो है कि मैच करेंगे। और आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि कितना आपका आंसर सही हो रहा है। और इसी तरीके से हमने पेपर सेकेंड के सभी सेगमेंट के आंसर अपने चैनल पर अपलोड कर दिए, आप चैनल पर जाके विजिट कर सकते हैं। और प्राइमरी के फर्स्ट पेपर की भी हमने सभी सेगमेंट को अपलोड कर दिया है, केवल इंग्लिश का सेकंड छोड़ के। ठीक है, तो आप इसी के साथ यूट्यूब पे जो है कि अगर आप यूपी टेट की भी तैयारी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आइए हम शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिए 91 के 99 के जो क्वेश्चन है ये पैराग्राफ के बेसिस पे क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो हम पैराग्राफ ना पढ़ के सीधे हम आंसर पे चलते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका 91, to become part of a river a tiny drop has to. 91 का हो जाएगा सही second option, suffer a lot. 92 question पर हम चलते हैं। Which of the following word is most similar in the meaning of the to the word of pounding. Pounding का पूछ रहा है सिमिलर मीनिंग, तो 92 का हो जाएगा सेकंड पेल्पेटिंग। क्या हो जाएगा? पेल्पेटिंग, 92 का सेकंड हो जाएगा। 93 क्वेश्चन की हम बात करेंगे। यहाँ पर आपसे पूछ रहा है अपोजिट पूछ रहा है डिसेंड का, और डिसेंड का मतलब होता है एक तरीके से क्या होता है, तुरंत देखिए डिसेंड का मतलब होता है नीचे की ओर उतरना, तो इसका जस्ट अपोजिट होगा ऊपर की ओर चढ़ना, यानी एसेंड हो जाएगा। 93 का 1 हो जाएगा। 94 की अगर हम बात करते हैं तो पूछ रहा है part of speech underline word की, यानी ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट का क्या हो जाएगा, सामान्यतः इसका हो जाएगा 94 का आपका एडवर्ब, थर्ड ऑप्शन सही। क्वेश्चन नंबर 95 पूछ रहा है, पूछ रहा है कि इसमें which part of the following sentence contents an error, यानी कौन से सेंटेंस में एरर है। अगर जब यहाँ पे he knew that he will go back on his promise, तो यहाँ पे विल नहीं आएगा बल्कि वुड आना चाहिए था, और इस आधार पे 95 का हो जाएगा बी वाला, यानी कि पहला ऑप्शन गलत हो जाएगा, अर्थात दैट ही विल, ये गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 96 की अगर हम बात करते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर 96 है which of the following statement is not true, तो 96 में थर्ड ऑप्शन जो है कि गलत हो जाएगा, the damp earth release a sweet fragrance, the damp earth release a sweet fragrance, तो ये 96 का थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। फिर 97 की बात अगर हम करेंगे, the earth does not look before the onset of the monsoon, तो इसका सही जवाब हो जाएगा 97 का फर्स्ट ब्राउन हो जाएगा। 98 क्वेश्चन की हम बात करेंगे, children respond respond to the first rains of summer by, तो 98 का क्या हो जाएगा second, running and playing in the rain. जब पहली बार बारिश होती है मौसम में, गर्मी के मौसम में यानी बरसात ऋतु में, तो बच्चे क्या करते हैं सामान्यतः पहली बारिश दूसरी बारिश में उसमें जाके भीगना शुरू करते हैं और खेलना शुरू कर देते हैं एंजॉयमेंट के रूप में।
99 क्वेश्चन की बात करेंगे, the tiny spring issuing, uh, from a, from the rock is hidden by, तो 99 का फर्स्ट हो जाएगा maiden hair fern, maiden hair fern. और इसके बाद हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 100 पे। एक पोएम दी हुई है, पोएम के हम नहीं पढ़ेंगे, आगे सीधे क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। The tree praise God by, मतलब भगवान से पेड़ क्या प्रार्थना कर रहा है, तो 100 का हो जाएगा फर्स्ट लिफ्टिंग हर आर्म्स। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं 101 पे, which of the following statement is not true context of the poem. Poem के संदर्भ में कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही नहीं है, तो 101 का हो जाएगा first option, the tree symbolise strength and stability, इसकी बात कहीं नहीं गई, नहीं की गई है इसीलिए। 102 की बात करेंगे, name the figure of speech use in line 3 and 4, जो 3 एंड 4 में यूज की गई है वो की गई है पर्सोनिफिकेशन के बेस पे, तो इसलिए फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा 102 का पर्सोनिफिकेशन। क्वेश्चन नंबर 103 देखते हैं, identify the and name the figure of speech used to poem are made by full fools like me, तो 103 का हो जाएगा सिमिल, यानी सिमिली हो जाएगा सेकंड ऑप्शन। 104 यानी कि 104 क्वेश्चन में अगर हम देखेंगे, the word mouth in the line 3 refers to the of the tree, यानी कि जिस तरीके से हम भोजन ग्रहण करने के लिए मुंह का प्रयोग करते हैं उसी तरीके से पेड़ जो है कि क्या करेंगे, रूट्स का प्रयोग करेंगे अपने भोजन के लिए, तो 104 का हो जाएगा थर्ड आंसर। एंड 105 की बात करेंगे, the tree presses it, uh, its mouth against that sweet earth following brass to, तो नाइन, 105 का आंसर हो जाएगा यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि draw substance from it. 105 का क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 106 पे अगर हम चलते हैं तो 106 का हो जाएगा आपका सेकंड ऑप्शन। चलिए one seven, one zero seven question पर हम चलते हैं। The oral errors of the student can be best corrected if the teacher, तो 107 का पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, points out the error is general and lets that student try to correct himself first, तो ये फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा 107 का। क्वेश्चन नंबर 108 की हम बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 108 का जो सही आंसर हो जाएगा पहला, स्पीकिंग एक्टिविटी की ये बात हो रही है। क्वेश्चन नंबर हम 109 पे चलेंगे तो इसका सही जवाब हो जाएगा पहला ऑप्शन डिसग्राफिया, ये हो जाएगा 109 का। वन ज़ीरो टेन, अ, एक सौ दस की अगर हम बात करते हैं तो 110 क्वेश्चन का सही जवाब हो जाएगा सेकंड, यानी कि ये सिंटेक्स की बात हो रही है यहाँ पे, यहाँ पे सिंटेक्स है तो ये सेकंड ऑप्शन सही हो जाएगा 110 में। क्वेश्चन नंबर 111 पे हम देखते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर आपसे 111 पूछ रहा है कि a teacher of class 6 has labelled the classroom, इस वाले क्वेश्चन का जो सही जवाब हो जाएगा third option is a rich resource for promoting multilingualism. Question number 112 की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 112 का सही जवाब हो जाएगा फुली राइट, फुली राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 113 की बात करेंगे तो क्वेश्चन नंबर 113 का सही आंसर हो जाएगा फर्स्ट लैंग्वेज, क्योंकि यहाँ लिख रहा है the language which is learn from environment without any explicit teaching, यानी बच्चा जब अपने आसपास के पर्यावरण से सीखता है तो वो पहली लैंग्वेज उसकी कौन सी आती है, मदर टंग होती है, जबकि उसने कोई भी टीचिंग वगैरह नहीं की है अभी तक। <clears throat> क्वेश्चन नंबर 114 की अगर हम बात करते हैं तो इसका सही जवाब हो जाएगा 4, यानी कि प्रॉब्लम सॉल्विंग, प्रॉब्लम सॉल्विंग हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 115 की अगर हम बात करें, reading picture books, reading picture books means क्या हो जाएगा? 115 का हो जाएगा third answer, that children love picture and it will be a fun loving class. Question number 116 की अगर हम बात करते हैं तो 116 का क्वेश्चन हो का आंसर हो जाएगा second option, relating the story with the previous experiences of learners. Question number 117 की अगर हम बात करें तो 117 का आंसर सही आंसर हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, enable learners to read with correct pronunciation using the punctuation mark, यानी पंक्चुएशन मार्क का प्रयोग कर करके जब बच्चे छोटे-छोटे जो स्लॉट में अगर किसी चीज़ को पढ़ते हैं तो ईजिली जो है कि वो समझते हैं इस चीज़ को। और क्वेश्चन नंबर 118 की अगर हम बात करते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर 118 क्या कह रहा है, A language teacher firstly ask student to introduce themselves to each other in the class, यानी कि बच्चों को जो इंट्रोड्यूस करने के लिए जब टीचर कहता है तो उसके लिए सही आंसर क्या हो जाएगा, बी आई सी एस। क्या होगा, B I C S, four option सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 119 की बात कर रहे हैं, literature should be included in languages classroom because, तो 119 का थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा, it exposes them to different genres and cultures and social issues. चलिए क्वेश्चन नंबर 120 की अगर हम बात करते हैं तो a teacher, a teacher makes her learners respond to her action and speech only by bodily movements and what is this known as, इसको किस रूप में जाना जाएगा, तो 120 का हो जाएगा 4, टोटल फिजिकल रेस्पॉन्स, क्योंकि वो केवल बॉडी एक्शन से कर रहा है तो केवल और केवल क्या कर रहा है, टोटल फिजिकल रेस्पॉन्स कर रहा है। तो ये था साथियों आपके लिए जो है कि लैंग्वेज फर्स्ट के अंतर्गत हमने इंग्लिश का पेपर सॉल्व किया है और अब हम जल्दी ही आपके लिए लैंग्वेज 2 के अंतर्गत हम लोग इंग्लिश लेकर आते हैं आपके लिए भी। चलिए।